अमेठी जिले के जगदीश पूर ब्लाक के मिस्रवली गाउं के लोगों ने लामबंध होकर एक साथ फैंसला सुना दिया कि आने वाले चुनाव में अगर उनके यहां संपर्क मार्ग नहीं बनाया गया तो वे किसी को भी ओट नहीं देंगे देखिए इस पर अमेठी से हमारे ब्योरोचीफ आशीज सिंग की ये खास रिपोर्ट सडक नहीं तो वोट नहीं की बात जैसे ही जिला अधिकारी के कानों में पड़ी उन्होंने आव देखा नताओ जगदीशपुर के बीडियो शसी तिवारी को वहां मौके का मुआयना करने के लिए भेज दिया इसके बाद शसी तिवारी ने ग्रामेडों से बात की और मौके का मुआयना किया जिसमें जो जानकारी सामने आई वह जानकारी अब शसी तिवारी मेडिया से साजा कर रहे हैं आई ये सुनते हैं क्या कह रहे हैं वीडियो शसी तिवारी पानी आउता है उप्पर से आर से इसी में निकलते हैं कि भर गरा बारिश में वह हुआ रहे हैं आज आप लाला एसरी दास मौजा मिस्रोली का निरक्षण किये हैं आप वहां पर जाके क्या पाएं मैंने ग्रामेरों की जो समस्या हैं कि उनको मौके पर जाकर देखा और ये पाया कि जब इस पुछ से सुल्तान को जाने वाले संपर्क मार्क से पीचरोज उस ग्राम तक जाती है फरंतु बीच में रेलवे क्रासिंग होने के का उस ग्राम को जोड़ नहीं पार हैं उनकी समस्या अपने गाउं पर पहुंचने की है रेलवे क्रासिंग के पहले पकी सड़क बनी हुई है और रेलवे क्रासिंग पार करने के बाद ही उनकी गाउं में खरंजा लगा हुआ है जाज है जिसके लिए उस लिए इंदर बास बना दिया जाए आथ्वा आरोवी बना करके भी saad करना दूसरा संपर्क मार्ण जो निहीं दिया जा सकता है तो गाउं से लगभग 1.5 km दूर पर मंगवली ग्राम पंचायद के जबर का पुरुवा के पास में एक अंडर पास बना हुआ जो अंडर पास जगदीश्पूर सुल्तानपूर में रूट में आकर के मिलता हुआ मिलता है इस जबर के पुरुवा ग्राम पंचायद मंगवली से यदि एक संपर्क मार्ग उस ग्राम तक बना दिया जाए तो उनकी समस्या का समधान हो जाएगा इसमें रेलवे की जमीन है और उसके बगल में लोगों के वेश्टियत जमीने है इसमें मैंने जो आख्थ्या प मतियी है जाए जीर जासो अजाए बाएम झालस्त बदाए्ट का जबाएम